एक वेणी जपा कर्णपुरा नग्ना खर स्थितां लंबोष्टि करिका कार्णी तैलभ्या सक्त तारणीं वामा पादोज्जल्ललोटः लता लष्टाकभूषणः वर्धां भुजध्वरः कृष्णाः कालरात्रि भयंकरी। माँ कालरात्रि को आज हम प्रणाम करते हैं। माँ का स्वरूप कैसा है? अगर माँ के स्वरूप का भक्त दर्शन करता है तो वह प्रसन्न हो जाता है और अभक्त दर्शन करता है तो वह कांपने लगता है। माँ का स्वरूप कैसा है? माँ बड़ी ही क्रोध के स्वरूप में दिखाई दे रही। माँ कालरात्रि का जो ये सप्तम स्वरूप है, माँ बड़े ही क्रोध में विकराल स्वरूप है। माँ की एक आंख नहीं, दो आंख नहीं, माँ ने तीन तीन आंखों को धारण कर रखा है। माँ का गला भी देदीप्यमान हो रहा है। माँ के जो बाल हैं, मानो दुष्टों का संहार करने के लिए माँ के बाल बिखरे हुए हैं। अन्य माताओं का जो आसन होता है वह होता है सिंह का आसन, किसी का कमल पुष्प का आसन, परंतु मित्रों यहाँ पर माँ ने गर्दभ का आसन ले रखा है। अर्थात माँ का जो वाहन है, माँ की जो सवारी है वो गर्दभ, अर्थात जिसको हम देशी भाषा में गदहा कहते हैं, उसके ऊपर माँ विद्यमान है। और माँ करती क्या है कि जो भी भक्त माँ की शरण में आते हैं, माँ अपने भक्तों को अभय प्रदान करती, उनके कष्टों को दूर करके उनको अभय दे देती है, मतलब उनका भय दूर कर लेती है। परंतु मित्रों, माँ के स्वरूप का जब भक्त दर्शन करते हैं तो प्रसन्न हो जाते हैं, अभक्त दर्शन करता है तो कांपने लगता है। क्यों? क्योंकि माँ के पास जो भक्त हैं उन भक्तों को किसी भी तरह के व्याधियाँ नहीं सताती। व्याधियों का मतलब जैसे किसी तरह की ऊपरी बाधा, भूत, प्रेत, पिशाच, योगिनी, डाकनी, साकनी इत्यादि, यह जितनी भी ऊपरी प्रेत बाधाएं हैं, ये माता कालरात्रि का स्मरण करने मात्र से ही दूर हो जाया करती हैं। और माँ कालरात्रि अपने भक्तों को अभय प्रदान किया करती हैं। माँ का जब हम पूजन करें मित्रों, ध्यान रखें कि आज के दिन माँ कालरात्रि का पूजन करने के लिए दो साबुत लौंग और थोड़ा सा कपूर ले जा करके अगर एक पान के टुकड़े के ऊपर, पान के पत्ते के ऊपर रख करके माँ के सामने उस पत्ते को रखें, उस पर कपूर रखें और उस पर दो लौंग रख करके अपनी इच्छाओं को बोलते हुए कि हे माँ, हमारी ये इच्छाएं हैं, हमारी ये विपत्तियां हैं, हमारी इन विपत्तियों को सदैव सदैव के लिए समाप्त कर दें और हमारी इच्छाओं को, हमारी कामनाओं को आप पूर्ण करें। तो माँ हमारी इच्छाओं को, हमारी कामनाओं को पूर्ण करेंगी और हमारे जितने भी रोग दोष इत्यादि ये पीड़ाएं हैं, जन्म मृत्यु संबंधी रोग हैं, इन समस्त का सभी सदैव सदैव के लिए माँ सभी का अहित करने वाली, समस्त प्रकार के अहित जो हमारे करने वाले हैं उन दुष्टों का भी संहार कर देती हैं। हमारे दुष्टों का संहार, हमारे दुश्मनों का संहार माँ करके हमको अभय प्रदान करती हैं। ऐसी हैं माँ कालरात्रि। इन माँ कालरात्रि का पूजन हम सभी को सप्तमी के दिन, सप्तमी तिथि के दिन बड़ी भक्ति और श्रद्धा के साथ करना चाहिए। माँ हम सभी को अभय प्रदान करेंगी। ऐसी मंगल कामना के साथ सभी को माता कालरात्रि का शुभ आशीर्वाद प्रदान हो। इसी के साथ सभी को जय माता दी, जय माँ गंगे।